कैसे हो आप सब लोग and welcome back to your own channel. So दोस्तों, मैं आज आप लोगों से बहुत ज़्यादा खुश हूँ क्योंकि कल मैंने आप लोगों को कहा था कि गाइस आप मिनिमम अगर 500 लाइक्स भी लेकर आते हैं तो मैं आप लोगों के लिए ये वाली सीरीज़ कंटिन्यू रखूँगा। बट आप लोग इतने अच्छे हो कि गाइस आप लोगों ने 500 नहीं, आप लोग हज़ार से ऊपर लाइक्स लेकर आए हैं और इस वीडियो को मुझे लगता है कि आप लोगों ने बहुत ज़्यादा लोगों के साथ शेयर भी करा होगा, जिसके लिए मैं आप लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ। गाइस कल की वीडियो में हम लोगों ने आपको बहुत सारी चीज़ें बताई थी, बहुत सारा चीज़ें आप लोगों को बोला था कि ट्रेड कर सकते हो और एग्जैक्ट उसी तरीके से हुआ। और आप लोगों ने मुझे व्हाट्सएप पे बहुत ज़्यादा मैसेजेस भी भेजे कि सर हम लोग आप लोग से शुक्रिया है कि आप लोगों ने मुझे ये कॉल्स दिए। मेरे कुछ व्यूअर्स ने वहाँ पर इंटर निफ्टी की कॉल ऑप्शन भी बाय करी थी जिसमें उन लोगों को फ़ायदा हुआ और उन लोगों ने स्क्रीनशॉट्स भी भेजे हैं मुझे, वो लोग भी मैं आपके साथ यहाँ पर शेयर कर दूंगा। बट गाइस आप लोगों के साथ मैं एक बात और शेयर करना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ कि गाइज़ मैं आप लोगों के साथ हंड्रेड परसेंट नहीं दे पा रहा हूँ। क्यों नहीं दे पा रहा हूँ गाइज़? मैं यूट्यूब पे आप लोगों के साथ वीडियो लेकर आता हूँ तो मैं यहाँ पर आपके साथ हंड्रेड परसेंट होता हूँ, बट मैं Telegram Channel पे या फिर लाइव मार्केट पे आप लोगों के साथ हंड्रेड परसेंट अभी नहीं हूँ, क्योंकि गाइज़ मेरी ये लॉकडाउन की वजह से जो मेरी क्लासेस थी वो अब ऑनलाइन शिफ्ट हो चुकी हैं। तो जो मुझे क्लासेस अभी अटेंड करनी पड़ रही हैं वो मेरी क्लासेस जो हैं वो गाइज़ सुबह नौ बजे से लेके शाम के पाँच बजे तक है। सो गाइज़ मेरे को लगातार अपनी क्लासेस को अटेंड करना पड़ रहा है। मेरी दो से तीन क्लासेस होती हैं, तीन तीन चार चार घंटे की। सो गाइज़ उस वजह से मैं आप लोगों को टाइम नहीं दे पा रहा। जो मैं मेनली टाइम दे पा रहा हूँ अपने क्लाइंट्स मेंबर को, जो मेरे क्लाइंट्स हैं, पेड क्लाइंट्स हैं, मैं उन लोगों को ही दे पा रहा हूँ। तो गाइज़ मैं आप लोगों के मैसेजेस के ऐसे रिप्लाई नहीं कर पाऊंगा व्हाट्सएप पे, और अगर आप लोग मुझे कॉल करते रहेंगे तो मैं आप लोगों के फ़ोन को डिस्कनेक्ट कर दूंगा या काट दूंगा, तो मैं आप लोगों के फ़ोन कॉल्स भी अटेंड नहीं कर सकता हूँ। सो आप लोगों को करना क्या है गाइज, मेरी बात ये वाली ध्यान से सुनिएगा। मेरे पास जो क्वेश्चंस आ रहे हैं, जो मेरे पास डाउट्स आ रहे हैं, मैं उनका भी क्लैरिफाई कर देता हूँ, तभी मैं वीडियो को आगे बढ़ता हूँ। तो ये वाली बात ध्यान से सुनिएगा, वीडियो को स्किप मत करिएगा। गाइज जिन लोगों के पास मेरे व्हाट्सएप का नंबर है, जो भी मैंने आप लोगों को दे रखा है अपने यूट्यूब के थ्रू, मैं आप लोगों से कहूँगा कि गाइज अगर आप लोग मुझे अप्रिशिएट करना चाहते हैं कि आप लोगों ने आज अच्छी कॉल दी, गुड वर्क, मैं आप लोगों को आपका फॉलोअर हूँ। मेरे पास जनरली जो व्हाट्सएप पे मैसेजेस आ रहे हैं यही आ रहे हैं, कम से कम पचास साठ ऐसे मैसेजेस आ चुके हैं अननोन नंबर से कि मैं आपका फॉलोअर हूँ। मैं आप लोगों का शुक्रिया अदा हूँ कि आप लोग मुझे ऐसे मैसेज करने हैं, आप लोग मुझे पसंद करते हैं। बट गाइस मैं वहाँ पर ना बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो जाता हूँ, मैं वो मेंटेन नहीं कर पाऊँगा। तो आप लोग जो भी आपके जो प्रॉब्लम्स हैं, जो भी आप मेरे साथ शेयर करना चाहते हैं, जो भी अपनी फीलिंग शेयर करना चाहते हैं गाइस, आप लोग प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में भेजिएगा। मैं आपको यूट्यूब के कमेंट सेक्शन पे हमेशा रिप्लाई करूँगा और आप लोगों की सारी बातें सुना करूँगा। सो गाइस व्हाट्सएप पे सिर्फ जो मैं व्हाट्सएप पे जो क्वेरीज लेता हूँ वो सिर्फ मैं पेड को क्वेरीज लेता हूँ, जो कि पेड अगर आप लोग सर्विस लेना चाहते हैं या फिर अगर आप लोग मेरे कोर्स के बारे में कुछ पूछना चाहते हैं, मैं तभी आप लोगों से लेता हूँ। सो मेनली आप लोग मुझे ज़्यादा कॉल मत करिएगा क्योंकि मैं अभी कॉल अटेंड नहीं कर पाऊँगा। जो भी डाउट है कमेंट सेक्शन में ही पूछेगा, व्हाट्सएप पे जनरली मत आइएगा क्योंकि मैं शायद अब से रिप्लाई ना करूँ और मैं आप लोगों को आर्काइव में डाल पाऊँ।
सो गाइस इसी के साथ हम नेक्स्ट वीडियो में, इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि कल आज की परफॉर्मेंस कैसी रही है गाइस। और आज की परफॉर्मेंस बहुत बढ़िया रही है। लुपिन आप लोगों को बाय करने की सलाह दी गई थी। और गाइस कमेंट सेक्शन में मेरे पास एक बंदे ने पूछा था कि सर हम मेनली कितनी क्वांटिटीज बाय करा करें कि जब आपके STOCKS पे ट्रेड करा करें, तो मैंने बोला सर आप मिनिमम हाँ सौ क्वांटिटी से स्टार्ट करिए, मैं आपसे ज़्यादा नहीं कह रहा। सो, अगर आपने सौ क्वांटिटी मान के चले होंगे तो उस हिसाब से हम अपना प्रॉफिट कैलकुलेट करने की कोशिश करेंगे। तो लुपिन बाय करने की सलाह दी थी six eight sixty three eight eighty four का टारगेट था जो कि इक्कीस सौ रुपये मिल गया, यानी कि इक्कीस रुपये ऊपर टारगेट था। इक्कीस ट्वेंटी वन इंटू हंड्रेड अगर हम करेंगे तो ट्वेंटी वन हंड्रेड का प्रॉफिट ल्यूपिन में हमें हुआ। गोदरेज प्रॉपर्टी हमने बाय करा था अराउंड फाइव नाइन्टी सेवन पे, सिक्स जीरो सेवन हमारा टारगेट था, थाउजेंड रुपीज़ इसमें हमें अर्न हुए। तो आप कैलकुलेट नीचे करते रह सकते हैं। निफ्टी की हमने गाइज आप लोगों को नाइन थाउजेंड की कॉल बाय करवाई थी वन जीरो सिक्स रुपीज़ पे, वन फिफ्टी फाइव का टारगेट था और हमारे क्लाइंट्स के लिए वन सेवेंटी का टारगेट था। सो गाइज वन सेवेंटी का टारगेट उनके लिए भी अचीव हुआ, वन फिफ्टी फाइव का टारगेट आप लोगों के लिए अचीव हुआ और आपको थ्री सेवन फाइव जीरो का आपको प्रॉफिट हुआ। तो अगर हम टोटल मान के चलते हैं सो गाइज आपको ट्वेल्व थाउजेंड का अप्रॉक्स प्रॉफिट हुआ intraday के अंदर according to our video YouTube video calls. So guys YouTube calls में आप लोगों को इतना फायदा हो रहा है। तो गाइज अभी इस वीडियो को लाइक करिए और अगर आप लोग हमारे 500 लाइक्स को 1000 लाइक तक पहुंचा सकते हैं, सो मैं एम कर रहा हूं कि अगर मैं अभी बोलता हूं आप लोगों से कि अगर आप 1000 लाइक अभी करते हैं सो गाइज नेक्स्ट वीडियो आप लोगों के लिए मैं बहुत अच्छी से और प्रेजेंटेबल करते हुए लाऊंगा। तो हम देखते हैं कि आप लोग और कितना मुझे सपोर्ट करते हैं। तो मिनिमम ये वीडियो हम 1000 लाइक्स के लिए मान के चल रहे हैं। सो गाइस इस वीडियो में, इस सीरीज में हम आप लोगों के साथ एक नया कंसेप्ट शेयर करके लाए हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा क्वेरीज आ रही थी यूट्यूब पे, तो हम लोगों की सबकी बात है, आप लोगों की सुननी थी। सब लोग कह रहे थे कि गाइस चार्ट्स भी शेयर करिए, तो चार्ट्स की फोटो आप लोगों के साथ शेयर करिए कि मैंने क्या बनाया है। तो ये जो पांच STOCKS हम लोगों ने आप लोगों के साथ और निफ्टी bank nifty की जो चार्ट आप लोगों के साथ शेयर करेंगे वो मेनली जो पूरा है वो सिर्फ जिन लोगों को हमने ऑनलाइन ट्रेनिंग बैच दिया है, जो भी आप लोगों को हमने ऑनलाइन कोर्स अभी तक पढ़ाया था, अपने जो हमारे जो ऑनलाइन बैचेस के स्टूडेंट्स थे उन लोगों के व्यूअर को देखते ही, क्योंकि मैं उन लोगों को भी ज़्यादा टाइम नहीं दे पा रहा था, तो मैंने सोचा कि उसी बेसिस में जितना तक अभी तक उन लोगों को पढ़ाया है उसी बेसिस में ही मैं ये पांच STOCKS और निफ्टी bank nifty को आइडेंटिफाई करूँ। तो ये जब वो वीडियोस देखेंगे तो उन्हें पता चलेगा कि यही पैटर्न्स के थ्रू हमने आप लोगों को आइडेंटिफाई करवाया था। सो गाइज ये एक डिसेंडिंग ट्रायंगुलर पैटर्न है एक बियरिश मार्केट पर, वहाँ पर हमने ऊपर रिवर्सल देखा है। सो गाइज ये रिवर्सल कंफर्म हो जाएगा कि जैसे ये PVR का स्टॉक है और ये PVR जैसी 880 के ऊपर सस्टेन करता है तो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि यहाँ से ये तेरह सौ रुपये के लेवल तक जा सकता है। अब गाइज यहाँ पर आप ये वाली लाइन देख रहे होंगे तो ये वाली लाइन गाइज आठ साल पुरानी, अगर आप मंथली चार्ट में देखेंगे तो मंथली चार्ट में ये एक सपोर्ट की ट्रेंड लाइन थी जो आठ साल से कंटिन्यू होती हुई आ रही थी और उसको इस लेवल पे ब्रेक कर दिया था यहाँ पे, और उसके बाद हमने एक बहुत ज़्यादा डाउनफॉल देखी थी मिनिमम 500 पॉइंट की।
सो गाइस उसके बाद अब यहाँ से जब ये रिकवरी करके ऊपर जा रहा है तो इसका जो टारगेट आ रहा है वो भी 500 पॉइंट का आ रहा है और जो एक्सपेक्ट कर रहा है कि दोबारा ये वाली ट्रेंड लाइन तक ये रीटेस्ट कर सकता है। तो PVR को लॉन्ग टर्म के लिए भी बाय कर सकते हैं और कल intraday के लिए जो targets हैं वो हैं गाइस 901 से लेके 912 तक के 880 के ऊपर बाय करना है। नेक्स्ट स्टॉक आते हैं वो है guys Bharat Forge. Bharat Forge आप देख रहे हैं कि एक अपमूव आई, एक थोड़ी सी डाउन रिट्रेसमेंट आई और एक दोबारा अपमूव आई और एक ये पीनेंट चैनल के अंदर चला गया, ये एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल के अंदर चला गया। तो गाइस इस पैटर्न को हम कहते हैं बुलिश पेनेंट पैटर्न। ये गाइस एक बुलिश पेनेंट पैटर्न होता है और यहाँ पर इसका ब्रेकआउट दे चुका है ये वाली कैंडल के साथ। वॉल्यूम जब हमने देखे थे तो स्ट्रॉन्ग वॉल्यूम्स थे, तो जैसे ही इस कैंडल के ऊपर निकलता है जो कि अराउंड 292 का लेवल है, तो जैसे ही 292 के ऊपर ये निकलता है, सस्टेन करता है, तो जो हमारे targets हो सकते हैं गाइस वो 296 से 302 तक के हो सकते हैं। stop loss आपको 287 का मेंटेन करके रखना होगा। नेक्स्ट GILLETTE, GILLETTE stock है गाइस, डेली चार्ट है, ये भी आप लोगों के लिए स्विंग ट्रेड है। गाइस अगर हम इसकी बात करें Bharat Forge की, तो ये भी मेरे लिए एक स्विंग ट्रेड है। अगर ये 292, 293 के ऊपर चले जाता है और उसी तरीके से PVR भी हमारा स्विंग ट्रेड है। ये सारी चीज़ें हम अपने क्लाइंट्स को पहले ही प्रोवाइड करा चुके हैं। आज हमने अपने क्लाइंट्स को GILLETTE का स्विंग ट्रेड प्रोवाइड कराया था और ये जो हम लोगों ने प्रोवाइड कराया था गाइस अराउंड ये हम लोगों ने 4700 पे, 4705 पे हमने प्रोवाइड कराया था और इसकी जो क्लोजिंग है गाइस 4790 की है। आप देख सकते हैं 4790 पे क्लोज हुआ। हमने अपने क्लाइंट्स को 4705 पे ये लॉन्ग स्विंग ट्रेड के लिए बाय करने की सलाह दे दी है, जिसका टारगेट मेरा निकल के आ रहा है मिनिमम मिनिमम 4900 से लेके 5000 तक का लेवल है। गाइस इस पैटर्न को हम पर्टिकुलरली जो पैटर्न कहते हैं, ये पैटर्न है गाइस बुलिश बैट पैटर्न, और यहाँ से जो इसके रिवर्सल्स हैं वो इस पर्टिकुलर ट्रेड को लेकर जा सकता है अपने 5200 के लेवल तक। 4800 पे ट्रेड कर रहा है, 47 पे हमने अपने क्लाइंट्स को बोला है बाय करने के लिए स्विंग ट्रेड, और कम से कम इसके जो targets आ रहे हैं वो मिनिमम 500 तक के targets आ रहे हैं। सो ये मुझे स्टॉक लगता है दो हफ्ते के अंदर प्रोवाइड करा सकता है। कल intraday के लिए बाय करने की सलाह दी जाएगी। 4810 तक के targets हैं, 4836 के targets हैं। stop loss आपको 4768 का मेंटेन करके रखना पड़ेगा। नेक्स्ट स्टॉक आते हैं गाइस, नेक्स्ट स्टॉक है HCL technology. HCL Tech है ये पर्टिकुलर स्टॉक। आप देख सकते हैं कि यहाँ से एक बुलिश मूवमेंट आई, एक फ्लैग पैटर्न बनाया। गाइस जो भी हमारे लिए ऑनलाइन कोर्स में थे, जो भी बीस तीस लोग हमारे ऑनलाइन कोर्स में थे, उन लोगों को पता होगा ये सारी चीजें जो चार्ट्स आप लोगों को दिखा रहा हूँ, एग्जैक्ट चार्ट्स आप लोगों को सिखाया गया है कि एक बुलिश फ्लैग पैटर्न है, इसको कैसे ट्रेड करना है, यहाँ पर आप लोगों को बताया था। और ये देख सकते हैं कि उसके बाद exact bullish trade, bullish flag के बाद दोबारा इसने एक बुलिश पीनट पैटर्न बनाया, उसका भी ब्रेकआउट दे चुका है और ये ब्रेकआउट कैंडल के ऊपर जाके क्लोज कर चुकी है दूसरी कैंडल। सो बाय बनता है। अगर आपको ये कल 520, 530 के आसपास मिलता है ये पर्टिकुलर स्टॉक, तो बाय करने की सलाह दी जाएगी। 541 से लेके 545 तक के लेवल से हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं HCL technology के अंदर।
टारगेट आपको यहाँ पर मैंने खुद ही बता दिए थे अपनी उस चार्ट पे, तो इसको भी आप नोट कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है गाइस Amar Raja Batteries, तो ये आप देख रहे होंगे कि एक रेंज के अंदर काम कर रहा है, ये एक अपर रेजिस्टेंस है और ये एक सपोर्ट का काम कर रहा है। जैसे ये अंदर रेंज के अंदर आया तो गाइस ये जो रेंज के अंदर आप स्टॉक को ट्रेड होते हुए देख रहे हैं, ये रेंज एक महीने की रेंज है। ये 22 अप्रैल से रेंज स्टार्ट हुई थी, ट्वेंटी सेकेंड ऑफ अप्रैल से, और अब ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ अप्रैल मई को जाके ये इसने ब्रेकआउट दिया है और बहुत बुलिश कैंडल के साथ वॉल्यूम्स कंटिन्यूसली इंक्रीज होते हुए देखने को मिले हैं। सो, अगर ये 600 लेवल के ऊपर अगर सस्टेन करती है तो यहाँ से हम बहुत ज़्यादा लेवल्स एक्सपेक्ट कर सकते हैं, जो कि टारगेट्स मैं आप लोगों को बता देता हूँ। Intraday के लिए जो कि है 597 के ऊपर बाय करना है, 603, 609 तक के टारगेट्स हमें Amar Raja Battery के अंदर एक्सपेक्ट कर सकते हैं। और ये भी गाइस हमारा एक स्विंग ट्रेड है। stop loss आपको 585 का मेंटेन करके रखना पड़ेगा। अब गाइस निफ्टी के चार्ट पे आते हैं, तो ये मैंने 15 मिनट का चार्ट ओपन करा हुआ है और गाइस आप लोगों को पता होगा कि कल मैंने आप लोगों को बताया था कि ये वाला जो लेवल देख रहे हैं, ये वाली कैंडल, इस वाली कैंडल पे 9060 पे जब इसकी क्लोजिंग थी तब मैंने आपको बोला था बाय करके चलिए, 100 पॉइंट का टारगेट होगा। अगर आप मेरी प्रीवियस वीडियो देखेंगे तो मैंने एग्जैक्ट आपको जो प्राइस बताया था 9160 और इसका जो हाई देखेंगे एग्जैक्ट 9160 है। कैसे? प्रीवियस देख रहे हैं, प्रीवियस रेजिस्टेंस यहाँ पर था, प्रीवियस रेजिस्टेंस यहाँ पर था, यहाँ पर सप्लाई देखने को मिलता तो हमें एक्सपेक्टेशन थी कि यहाँ पर भी सप्लाई आएगा। और ये पर्टिकुलर इसने एक हम मान के चल सकते थे बुलिश सिमेट्रिकल ट्रायंगल का पैटर्न का ब्रेकआउट था, तो यहाँ पर हम लोगों ने intraday में भी बाय पोजीशन बनाई थी। अब गाइस कल आप लोगों को कोई ट्रेड नहीं लेना जब तक ये 9160 के ऊपर नहीं जाता या फिर जब तक ये 9030 के नीचे नहीं आता। इस रेंज के अंदर हमें ट्रेड नहीं करना है। ये रेंज के जो निफ्टी और bank nifty के लाइव Intraday मार्केट में लेवल्स होंगे वो आप लोगों को मैं प्रोवाइड करा दूंगा Telegram Channel पे। गाइस एक बात में और आप लोगों को ध्यान देना है, मुझे व्हाट्सएप पे मैसेजेस प्लीज मत करिएगा कि अगर आप लोग मेरे से पूछते हैं कि आप अपना Telegram Channel का लिंक प्रोवाइड करा दीजिए। गाइस कमेंट सेक्शन आप लोगों के लिए तभी बनाया जाता है यूट्यूब पे कि आप अपनी सारी क्वेरीज को वहाँ पर डिस्कस करिए कि मैं आपका रिप्लाई कर सकूँ। अगर गाइस आप लोग करेंगे तो मैं आप लोगों को वहाँ से ब्लॉक कर दूंगा अब यूट्यूब अपने व्हाट्सएप से, क्योंकि मैं वहाँ पर बहुत ज़्यादा बिजी हूँ कि मैं आप लोगों के व्हाट्सएप के कॉल्स या मैसेज अटेंड नहीं कर पाऊंगा। कोई भी डाउट है तो मुझे बताइए गाइस। Telegram Channel को डाउनलोड करिए, सर्च पे जाइए, सर्च में जाने के बाद टाइप करिए first investment, first investment type करिए गाइस। ये देख रहे हैं first F I R S T investment type करिए, आपको चैनल शो कर जाएगा। अराउंड 1200 मेंबर्स हैं और आपको दिख जाएगा, वहां पर जाके आप ज्वाइन हो सकते हैं। अकॉर्डिंगली टू bank nifty की बात करें तो bank nifty ये गाइस आप लोगों को थोड़ा समझने में मुश्किल होगी, बट ये बेसिक है। अगर ये बेसिक आपको नहीं समझ में आएगा ट्रेडर्स को, तो वहां पर मार्केट में उन लोगों के लिए पैसा कमाना बहुत ज़्यादा मुश्किल या इम्पॉसिबल हो जाएगा। और यही सबसे पहले हमने अपने क्लाइंट्स को सिखाया था, how to trade demand and supply zones. और ये एक ये फेज होता है मार्केट का कि इस फेज में काम करता है, और एग्जैक्ट निफ्टी ने ये हमें इंट्रोड्यूस कर दिया था bank nifty ने।
मार्केट नीचे आई, यहाँ पर मार्केट ने एक रेंज बनाई, यहाँ पर एक्यूमुलेशन हुआ और उसके बाद एक यहाँ पर हमने देखा ब्रेकआउट आ गया। ब्रेकआउट आने के बाद यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन देखने को मिला, उन हमारे व्यूअर्स को या हमारे क्लाइंट्स को पता होगा ये सारी चीज़ें। उसके बाद दोबारा नीचे आकर यहाँ पर दोबारा री एक्यूमुलेशन हो रहा है। सो गाइज आप देख सकते थे इस लेवल पे, ये जो लेवल है इस लेवल पे हमने आप लोगों को बाय की सलाह बोली थी और बोला था कि ये वाला stop loss आप लोगों को इसके नीचे मेंटेन करके रखना पड़ेगा। टारगेट हमारा प्रीवियस हाई था जो कि एग्जैक्ट हाई को रीटेस्ट करो और वहां से दोबारा एक सेलिंग आ गई है। तो यहाँ पर ये होल्ड कर रहा है। अगर ये कल पर्टिकुलर जो लेवल है अराउंड अगर 17,680 का लेवल ब्रेक कर देता है नीचे की तरफ तो शॉर्ट कर सकते हैं। अगर 17,800 के ऊपर बाइंग आती है तो हम बाय पोजीशन बना सकते हैं दोबारा 18,000 के लिए। निफ्टी bank nifty के जो टारगेट और stop loss है वो आपको Telegram Channel पे दे देंगे। जो भी ये देख रहे हैं सबसे पहले जाके आप Telegram Channel पे ज्वाइन हो जाइए, क्योंकि जैसी मार्केट एंड होने वाली होती है तीन बज के साढ़े तीन बजे, तो उससे दस पंद्रह मिनट पहले हम अपने Telegram Channel पे आप लोगों को बी टी एस टी कॉल भी दे देते हैं कि आप लोगों जो अगले दिन मार्केट गैप अप ओपन होती है, गैप डाउन ओपन होती है, तो उसका भी आप फायदा उठा सके। तो Telegram Channel पे ज्वाइन हुई है। कोई भी डाउट्स है गाइस कमेंट सेक्शन के अंदर ही पूछेगा। मैं व्हाट्सएप पे आप लोगों के सिर्फ कोर्स या पेड सर्विस से रिलेटेड ही रिप्लाई दूंगा। और गाइस कोर्स में मैं आप लोगों को बता देता हूं कि कोर्स हम एक जून से स्टार्ट करने वाले हैं, तो कोई भी डाउट होंगे तो मैं आप लोगों के लिए सेपरेट वीडियो कोर्स की बना दूंगा। तो कोर्स के लिए भी आप मेरे से क्वेश्चंस मत पूछिएगा अभी, सिर्फ पेड सर्विस से रिलेटेड मैं आप लोगों के लिए अभी व्हाट्सएप पे आप लोगों के साथ हाजिर हूँ। गाइस ये रही ऑप्शन कॉल, ऑप्शन कॉल है कॉनकॉर की मई 370 कॉल को बाय करके चलना है, जो कि अभी आठ रुपए में ट्रेड कर रही है। इस कॉनकॉर की जो क्लोजिंग है गाइस वो अराउंड की क्लोजिंग है 359 की, 359 कैश में इसने क्लोजिंग दी है। अब आप लोगों को करना क्या है, कल मार्केट पे अगर ये 360 के ऊपर सस्टेन करता है तो ही आप लोगों को ये कॉल ऑप्शन बाय करके चलनी है। तो जो आठ रुपये चल रहा है वो आठ रुपये पचास पैसे हो जाएगा, कोई बात नहीं, आप बाय करके चल सकते हैं। टारगेट टेन पॉइंट फाइव और फोर्टीन के बीच का टारगेट है, उसके बीच में आप अपनी पोजीशन को एग्जिट कर सकते हैं। stop loss आप लोगों को गाइस फाइव पॉइंट फाइव का मेंटेन करके रखना पड़ेगा, लॉट साइज 1536 का है। सो इसी के साथ गाइज मैं वीडियो को वाइंड अप करता हूं। मैं मिनिमम हज़ार लाइक्स के लिए यहाँ पर टारगेट रख रहा हूं और अगर हज़ार लाइक्स आते हैं तो हम नेक्स्ट सीरीज भी कंटिन्यू रखेंगे और मंडे के लिए जो भी STOCKS आप लोगों को लेने हैं वो लोग उसकी वीडियो में भी बनाऊंगा। सो मिनिमम हज़ार लाइक्स हम रखते हैं, जितने शेयर कर सकते हो करो गाइस। और कोई भी आप लोग, मुझे पता है कि आप लोग मेरे साथ हो और आप लोग मुझे प्यार करते हो और गाइस आप लोग मेरे को अप्रिशिएट करते हो, तो आप मुझे व्हाट्सएप पे भेजते हो कि सर हम आपके सब्सक्राइबर हैं, मैं हम आप लोगों से बहुत खुश हैं। बट गाइस वही सारी चीज़ें अगर आप मुझे सब्सक्राइब कमेंट सेक्शन के अंदर करेंगे तो और लोग भी देख पाएंगे और लोग भी जुड़ पाएंगे, तो वहाँ पर मुझे ज़्यादा मोटिवेशन मिलेगा। मैं व्हाट्सएप पे आप लोगों को बार बार ध्यान नहीं दे पाऊंगा। सो प्लीज़ नो व्हाट्सएप पे मुझे मैसेजेस नहीं चाहिए, ना मुझे कोई कॉल्स चाहिए, आप मुझे फ़ोन करिए, क्योंकि गाइस मैं पाँच बजे फ्री होता हूँ, उसके बाद मैं आप लोगों के लिए यूट्यूब वीडियोस बना रहा हूँ, उसके बाद मुझे अपना खुद का रेस्टिंग टाइम भी चाहिए और मुझे अपनी खुद की प्रैक्टिस भी चाहिए होती है। तो गाइस मैं आप लोगों की कॉल्स अटेंड नहीं कर पाऊँगा। सो इसी के साथ मैं वीडियो को वाइंड अप करता हूँ। वीडियो पसंद होगी तो लाइक करना मत भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिए गाइस, तभी आप मेरी लेटेस्ट ये जो भी वीडियोस आती रहेंगी उसका सबसे पहले फ़ायदा उठा पाएंगे। सो मैं shivansh bhasin मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, साइनिंग ऑफ।